हेलो दोस्तों, नमस्कार। Ashtam GS Points में आप लोगों का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। तो चौथे टेस्ट के साथ हम फिर आप लोगों के बीच में हाजिर हैं, जो कि करेंट अफेयर की टेस्ट श्रृंखला शुरू हुई है। इसका चौथा टेस्ट है। तो पहला ही क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि भारत की सबसे गहरी सॉफ्ट गुफा किस प्रांत में खोजी गई है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, सबसे पहले तो जो हमारे चैनल पे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि करेंट अफेयर्स से संबंधित जितने भी वीडियो या फिर और भी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं डाल रहा हूँ आपको जानकारी हो सके और थोड़ा सा हमारा भी हौसला बढ़ता रहे। तो भारत की सबसे गहरी सॉफ्ट गुफा किस प्रांत में खोजी गई है? तो आपका आंसर होगा मेघालय। मेघालय में सबसे गहरी सॉफ्ट गुफा खोजी गई है, वो मेघालय है। दूसरा क्वेश्चन है, इनमें से किसे जामिया मिलिया इस्लामिया की पहली महिला कुलपति, देखिए जब से जामिया मिलिया इस, ये कॉलेज बना था ना, तब से पहली बार इसमें महिला कुलपति का चयन किया गया है, तो वो हैं नजमा अख्तर। ये हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत है। नजमा अख्तर हैं जिनको नियुक्त किया गया है कुलपति के रूप में। तीसरा क्वेश्चन है, किस देश में तीस वर्ष के शासन के राष्ट्रपति, तीस वर्ष के राष्ट्रपति शासन के बाद आपातकाल की घोषणा की गई है? अभी हाल ही में की गई है। तो ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। तो ये आपका सही जवाब होगा सूडान। सूडान में आपातकाल की घोषणा की गई है। चौथा क्वेश्चन है, अमेरिका ने दुनिया के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर निर्माण की घोषणा की है, उसका नाम क्या है? ऑप्शन आप देख सकते हैं आपके सामने है। आपका सही जवाब होगा अरोरा। अरोरा नामक सुपर कंप्यूटर अमेरिका ने निर्मित करने की घोषणा की है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, भारत ने किस पड़ोसी देश की सीमा को कवर एवं नियंत्रित करने हेतु स्मार्ट फेंसिंग सिस्टम की शुरुआत की गई? ये तो जाहिर सी बात है, हालांकि कन्फ्यूजन हो सकता है। बांग्लादेश भी मार सकते हैं आप, भूटान से तो कोई मतलब नहीं, चीन से ही मार सकते हैं, लेकिन चीन से कोई प्रॉब्लम नहीं अभी। अभी फिलहाल तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है पाकिस्तान है, आतंकवाद के रूप में। तो पाकिस्तान के सीमा को निगरानी के लिए स्मार्ट फेंसिंग की व्यवस्था की गई है। छठा नंबर क्वेश्चन है, भारत ने जी सैट थर्टी वन नामक संचार उपग्रह को किस रॉकेट की मदद से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है? भारत ने जी सैट, जी सैट नामक संचार उपग्रह, संचार उपग्रह ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जी सैट किससे संबंधित है, संचार से, मौसम से, तो किससे संबंधित है? एरियन फाइव, एरियन फाइव, तो Ariane five V A two forty seven नामक रॉकेट से जी सैट थर्टी वन को लॉन्च किया गया है। कहाँ से लॉन्च किया है? कोरू, फ्रेंच गुयाना के कोरू रॉकेट प्रक्षेपण स्थल से लॉन्च किया गया है। सातवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, डिजिटल सिविलिटी सूचकांक में भारत को वर्ष 2019 में कौन सा स्थान प्राप्त किया? देखिए इंडेक्स से संबंधित जितने भी क्वेश्चन होते हैं पूछे जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं। तो डिजिटल सिविलिटी सूचकांक में भारत को कौन सा रैंक प्रदान किया गया है? तो आपका आंसर होगा सातवां रैंक। सातवां रैंक प्रदान किया गया डिजिटल सिविलिटी सूचकांक में। आठवां क्वेश्चन है, हबल टेलीस्कोप की मदद से खोजी गई नई बौनी आकाशगंगा को नासा ने क्या नाम दिया है? एक आकाशगंगा की खोज की गई है, वो छोटी सी आकाशगंगा है जिसको नासा ने क्या नाम दिया है? तो उसका नाम है बेदिन वन। उस आकाशगंगा का नाम है बेदिन वन। नौ नंबर क्वेश्चन है, परमाणु टेक 2019 सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो आपका सही जवाब होगा नई दिल्ली। दस नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय पैरा एथलीट को सर एडमंड हिलरी फेलोशिप से सम्मानित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये महिला पैरा ओलंपिक में मेडल भी लाई थी। तो इनका नाम है दीपा मलिक। दीपा मलिक को सर एडमंड हिलेरी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, प्रकाशित राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क NIRF, अभी रैंकिंग जारी हुई है जितने भी शिक्षण संस्थान है भारत के, तो उसमें A R double I A दो हज़ार उन्नीस रैंकिंग के अनुसार भारत में उच्च शिक्षण में से किस संस्था को समग्र श्रेणी में शीर्ष स्थान दिया गया है? देखिए अलग अलग, जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज की रैंकिंग बनाया गया है और यूनिवर्सिटी की अलग रैंकिंग बनाई गई है, कॉलेज की अलग रैंकिंग बनाई गई है, तो उसमें लेकिन समग्र में की बात की जा रही है, सबसे मतलब सारे में जो रैंकिंग है सबसे अधिक किसकी है? तो आपका है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास को सब सर्वोच्च रैंकिंग प्रदान की गई है। बारह नंबर क्वेश्चन है, मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका विश्व आर्थिक मंच का सत्रहवां संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया? कहाँ पे आयोजित किया गया? तो ये आपका सही जवाब है डेड सी जॉर्डन में। जॉर्डन में ये आयोजित किया गया है। डेड सी जॉर्डन में ये आयोजित किया गया है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, अभी हाल ही में किन दो देशों ने ड्रग तस्करी और मानव तस्करी को नियंत्रित करने के लिए सहमति व्यक्त की है? किन देशों ने? बेसिकली एक तो भारत है, भारत ने किसके साथ सहमति व्यक्त की है? तो ऐसा नहीं कि बांग्लादेश, नेपाल या पाकिस्तान है, पाकिस्तान से कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब होगा भारत और श्रीलंका ने ड्रग की तस्करी को रोकने के लिए, ड्रग और मानव की तस्करी को रोकने के लिए सहमति व्यक्त की है भारत ने श्रीलंका के साथ। चौदहवां है, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक एक हज़ार परसेंट संभावना है आने की। बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2018 के अनुसार वर्ष 2015-16 में भारत में निर्धनता का प्रतिशत कितना है? आपका सही जवाब होगा अट्ठाईस परसेंट।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, लिंक्डइन द्वारा जारी की गई करियर पाथवेज इंडिया सर्वे 2019 में कितने प्रतिशत लोग अपनी ड्रीम जॉब को प्राप्त करने के लिए करियर बदलने की इच्छा रखते हैं? इसका मतलब है कि कितने परसेंट लोग ऐसे हैं जो हमेशा जॉब चेंज करने के लिए मूड में रहते हैं, तो कितने परसेंट हैं? सही जवाब होगा आपका सत्तावन फीसदी, यानी कि फिफ्टी सेवन परसेंट लोग ऐसे लोग हैं जो अपनी ड्रीम जॉब को प्राप्त करने के लिए हमेशा मूड में रहते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका ने इनमें से किस देश को जीएसपी सूची से बाहर करने का फैसला किया है? तो देखिए इसका आंसर होगा भारत। इसका आंसर होगा भारत। थोड़ा सा जीएसपी के बारे में बता दूं कि देखिए अमेरिका जिस भी देश को जीएसपी प्रदान करता है उस देश से निर्यात होने वाले सामान पे बहुत ज़्यादा छूट अमेरिका प्रदान करता है। अब इस सूची से चूंकि भारत को निकाल दिया है, इससे भारत के निर्यात को काफ़ी नुकसान होगा, यानी कि जो निर्यात दस रुपये में भारत निर्यात कर देता था, अब उसको निर्यात करने के लिए टैक्स वगैरह देना पड़ेगा, वो बारह का हो सकता है। तो जीएसपी से भारत को ये नुकसान हुआ है। भारत ने क्या किया है, भारत को अमेरिका ने क्या किया है, जीएसपी से बाहर कर दिया है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों को नई मुद्रा चेस्ट स्थापित करने के लिए कुछ दिशा निर्देश दिए थे जो किस समिति की सिफारिश पर आधारित थे। इन्होंने एक समिति गठित की थी आरबीआई ने और हर बैंकों को दिशा निर्देश इंस्ट्रक्ट किया था कि आप लोग करेंसी चेस्ट, यानी कि हर बैंक में करेंसी चेस्ट होती है जहाँ पे पैसे एकत्रित किए जाते हैं, रखे जाते हैं और वहीं से सारी जगह डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो एक समिति गठित की गई थी आरबीआई के द्वारा और उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो समिति थी डी के मोहंती की अध्यक्षता में गठित की गई थी। उन्नीस अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, किस निजी बैंक ने Bombay stock exchange startup platform को मजबूत करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? किस निजी बैंक ने Bombay stock exchange BSE startup platform को मजबूत करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो आपका सही जवाब होगा एचडीएफसी बैंक ने। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, विश्व बैंक की निम्नलिखित में से किस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत ने दुनिया में दुनिया के शीर्ष प्राप्तकर्ता के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है? भारत ने दुनिया के शीर्ष प्राप्तकर्ता के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है और एक वो रिपोर्ट जारी की है। वो रिपोर्ट कौन सी है? तो आप देख सकते हैं, क्वेश्चन देख सकते हैं आप। तो ये रिपोर्ट है प्रवासन और विकास संक्षिप्त, रिपोर्ट का नाम था वो प्रवासन। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, प्रवासन और विकास संक्षिप्त ये रिपोर्ट थी। रिपोर्ट में कहा गया था कि दुनिया के शीर्ष प्राप्तकर्ता के रूप में भारत नंबर वन पे है। ये बेसिकली बात हो रही है रेमिटेंस के बारे में। रेमिटेंस थोड़ा सा मैं जिक्र कर दूँ, रेमिटेंस क्या होता है? जब भी किसी देश के द्वारा बाहर से विदेशी मुद्रा की प्राप्ति की जाती है ज़्यादा मात्रा में, तो उसको हम रेमिटेंस कहते हैं। और इस मामले में भारत सबसे आगे निकल गया है, दूसरे स्थान पे मैक्सिको है और तीसरे स्थान पे चाइना आ गया है। सॉरी, दूसरे स्थान पे चाइना है, तीसरे स्थान पे मैक्सिको है।
तो ये उस संदर्भ की बात कर रहा है। बीस नंबर क्वेश्चन है, भारत ने वित्त वर्ष 2018-19 में सकल घरेलू उत्पाद के कितने प्रतिशत के संशोधित राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को पूरा किया है? देखिए, इसने एक टारगेट बनाया था कि राजकोषीय घाटा हमें इतना कम कर लेना है, तो एक टारगेट उन्होंने बनाया था, क्या वो टारगेट था? तो वो टारगेट था तीन दशमलव चार परसेंट। मैं थोड़ा सा जिक्र कर दूं कि राजकोषीय घाटा बेसिकली बेसिकली क्या होता है। तो देखिए, सब जब भी किसी देश के द्वारा जितना भी खर्च किया जाता है और जितना प्राप्त किया जाता है, उनके बीच के डिफरेंस को ही राजकोषीय तथ्य कहते हैं। और सपोज कि अगर इंडिया ने दस रुपया खर्च किया है और आठ रुपया प्राप्त किया है तो उसका राजकोषीय घाटा हो गया क्या, दो परसेंट। यानी कि जितनी प्राप्ति होती है और जितना इन जितना खर्च होता है उनके बीच के अंतर को ही राजकोषीय घाटा कहते हैं। तो ये घाटा तीन दशमलव चार परसेंट के आसपास गवर्नमेंट ने कम करने का पूरा प्लान बनाया था और उसको हासिल भी कर लिया दो हज़ार अठारह उन्नीस में। इक्कीस है, राजस्थान सरकार ने फरवरी 2019 में गुर्जर समेत पांच अन्य पिछड़ी जाति को कितने प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने हेतु विधेयक पारित किया है? तो आपका सही जवाब होगा पाँच परसेंट, पाँच फीसदी। बाईस नंबर क्वेश्चन है, भारत ने इनमें से किस देश से मोस्ट फेवर्ड देश का दर्जा वापस ले लिया है? तो यह है पाकिस्तान। देखिए, काफ़ी चर्चा में रहा भारत और पाकिस्तान का डिस्प्यूट है। मोस्ट फेवर्ड नेशन एमएफएन का दर्जा होता है। थोड़ा सा मैं यहाँ बता दूँ एमएफएन क्या होता है। जब भी किसी देश के द्वारा एमएफएन का दर्जा दे दिया जाता है तो उस देश से निर्यात होने वाले सामान पे और जिस देश को एमएफएन का दर्जा प्राप्त होता है उसको आयात पे टैक्स कम देना पड़ता है। तो इस संदर्भ में जब भारत ने एमएफएन का दर्जा वापस ले लिया तो भारत से एक्सपोर्ट क्या होगा, या भारत से इंपोर्ट पाकिस्तान के लिए महंगा हो जाएगा। और आजकल की कंडीशन है कि भारत की इकॉनमी पूरी तरह से क्रैश की हांसी पे खड़ी है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किसे निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है? निर्वाचन आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो आपका सही जवाब होगा सुशील चंद्रा को। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, नई दिल्ली में All India Management Association Managing India Awards 2019 में लाइफ टाइम कंट्रीब्यूशन अवार्ड श्रेणी के तहत किसे सम्मानित किया गया है? ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपका सही जवाब अजीम प्रेमजी। अजीम प्रेमजी को ये अब सम्मान, इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, ग्राहम रीड को हाल ही में भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच के रूप में नियुक्त किया गया, वो किस देश के हैं? ग्राहम रीड, याद रखना आपको, ग्राहम रीड को जो हॉकी टीम है, पुरुष हॉकी टीम, उसका कोच नियुक्त किया गया है, तो ये ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय संस्थान ने भारत की पहली कोल्ड स्प्रे स्मार्ट लैब स्थापित करने के लिए जनरल इलेक्ट्रिक के साथ समझौता किया है? जनरल इलेक्ट्रिक के साथ समझौता किया है किस लिए? कोल्ड स्प्रे स्मार्ट लैब स्थापित करने के लिए। तो आपका सही जवाब होगा IIT Madras, sorry IIT Madras, यहाँ पे टिक दूसरा लग गया। आईआईटी मद्रास को, आईआईटी मद्रास ने ये समझौता किया है कोल्ड स्प्रे को बनाने के लिए।
सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, आठ अप्रैल 2019 को सर्बियाई नादजा रेगिन का सत्तासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। देखिए, इस सब जो भी सेलिब्रिटी होती है उनका निधन होता है तो उससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है। आपने देखा भी होगा पिछले एग्जामों में वगैरह में पूछा जा रहा है, ट्रेंड आजकल चल रहा है, तो क्वेश्चन का ट्रेंड बदल चुका है। तो बेसिकली क्या थी, अभिनेत्री थी, अभिनेत्री थी जिनको जिनकी मृत्यु हो गई है, नादजा रेगिन, सर्बिया की रहने वाली थी ये, सत्तासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है, वो अभिनेत्री थी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय, देखिए एक ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, नई दिल्ली में आयोजित द्विवार्षिक सेना कमांडरों की सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? थोड़ा सा क्रिटिकल क्वेश्चन है ये। उनतीस नंबर की जो द्विवार्षिक सेना कमांडर की बैठक हुई, सम्मेलन हुआ, उसकी अध्यक्षता किसने की? तो हो सकता आप मार सकते हैं निर्मला सीतारमण या नरेंद्र मोदी मार दें, लेकिन सही आंसर हो बिपिन रावत जो सेनाध्यक्ष हैं, उन्होंने की थी। वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, जश्न इत्तिहाद नामक संगीत और कविता समारोह किस राज्य में युवाओं में एकता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए आयोजित किया गया? जश्न इत्तिहाद, याद रखना आपको, कंफ्यूज नहीं करेंगे, सही आंसर होगा नई दिल्ली। नई दिल्ली में जश्न इत्तिहाद नामक संगीत और कविता समारोह को आयोजित किया गया, जाकि युवाओं के बीच में एकता और जागरूकता फैले और वो देश के लिए कुछ करने के लिए आगे बढ़ें और आपस में भाईचारा की भावना को फैलाएं। तो ये रहा तीस क्वेश्चन। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।